हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। इतिहास गवाह है कि हम वुमेंस की लाइफ कभी भी इजी नहीं रही, पहले भी नहीं थी और आज भी नहीं है। बल्कि आज की महिलाएं तो मल्टीटास्किंग कर रही हैं, कुछ वर्किंग वुमेंस हैं तो साथ में घर भी मैनेज कर रही हैं, बच्चों को भी देख रही हैं। ऐसे में अपने आप का ध्यान रखने के लिए वक्त नहीं मिलता। मैं मानती हूँ और आप सब भी एग्री करेंगे कि हमारा सत्तर प्रतिशत दिन किचन में और कुकिंग में चला जाता है। ऐसे में अगर कुछ प्रिपरेशन करके रखी जाए तो बच्चों का, हस्बैंड का, यहाँ तक कि आपका टिफ़िन और कुकिंग भी बहुत इजी हो सकती है। जैसे कि यहाँ पे प्याज, आज संडे था तो मैंने ढेर सारी प्याज लेके छील के उसको वॉश करके रख दिया है सुखाने के लिए। यहाँ पे मैं आज नींबू लाई थी तो मैंने उसको कांच की बॉटल में डाल दिया है, थोड़ा सा पानी डाल के, इससे कि नींबू लंबे समय तक फ्रेश रहेंगे। और मैं ये बॉटल रिसाइकल कर रही हूँ तो इसी तरीके से मैं करती हूँ। यहाँ पे बनाना को मैंने एक बास्केट में ले लिया है और उसका स्टेम निकाल दिया है, जिससे कि उसकी जो ग्रोइंग प्रोसेस है वो वहीं पे रुक जाए। तो ये जो सारी प्याज है इसको मैं भरूंगी इस कांच की बॉटल में और इसी तरीके से मैं इसको स्टोर करूँगी। सारी नहीं आएगी, कोशिश रहेगी जितनी अंदर आ जाए उतनी भर दी जाए और बाकी एक दो दिन में यूज़ हो जाएंगी। ऐसे में जहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें एक साथ मैनेज करनी होती है, मल्टीटास्किंग से हमें फ्रेंडशिप कर लेनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे एक साइड दाल चढ़ाई है और साथ ही में मैं प्याज कट कर रही हूँ। तो जब तक एक चीज़ हो रही है आप तब तक दूसरा काम कीजिए, जिससे कि आपके लिए बहुत इजी हो जाए। सब्जियों को बॉईल करके, मतलब जो सब्जियाँ एटलीस्ट बॉईल होके कुक हो सकती हैं उनको बॉईल करके कुक कीजिए। बॉईल करके कुक करने से आप समय भी बचा सकती हैं और गैस भी। सो जो बचा हुआ समय है वो अपने आप के लिए यूज़ कीजिएगा। दाल, दूध या ऐसी कोई चीज़ अगर आप बॉईल कर रहे हैं, गैस पे रखी हुई है, जिसके पास आपको खड़ा रहना पड़ता है क्योंकि उसमें उबाल आ सकता है, तो उस टाइम को यूटिलाइज़ करके दूसरा बर्नर ऑन करके आप अपनी सब्जी, रोटी, चावल कुछ भी हैं जो प्रिपेयर कर सकते हैं, जिसकी वजह से कि आप काफ़ी समय बचा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे रखी है बीच में दाल, आप देख सकते हो उसमें उबाल आ रहा है, उबाल आने की पूरी तैयारी है, तो मैं साइड में सब्ज़ी का भी तड़का लगा दूँगी। इसी तरीके से मैं अपना काफ़ी समय भी बचा लूँगी और मेरा काम खड़े खड़े हो भी जाएगा। कहने का मतलब यही है कि अगर आपके पास two burner, three burner, four burner, जो भी बर्नर का स्टव है, सारे बर्नर का यूज़ कीजिए, जिससे कि आप अपने लिए कुछ समय बचा पाएँ और दूसरे काम कर पाएँ। सिर्फ प्याज ही नहीं, मैं गार्लिक को भी एक कांच की बॉटल में प्रिपेयर करके रखती हूँ, पील करके। संडे, सैटरडे संडे की जो हॉलीडेज़ होते हैं उसमें तो पूरा वीक बहुत काम में आते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम बच जाता है। जिन लोगों को ये सवाल होता है कि बॉईल करने पे सब्जी कैसे ही बॉईल होगी, तो देख लीजिए मैंने इसको बॉईल किया है कुकर में, बहुत अच्छे से बॉईल हो गई है और इसका स्वाद भी बहुत अच्छा बना था। और मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ, सबको ऐसे ही पसंद है, तो आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और जब तक इसमें तड़का लग रहा है, आप देख रहे हैं एक साइड तड़का भून रहा है, तब तक मैं सारा क्लटर जो है वो डिक्लटर कर दूँगी। तो थोड़ा सा भी टाइम मैं जो है वो वेस्ट नहीं जाने दे रही हूँ। अगर तड़का भून रहा है तो मैं ऐसे ही खड़ी नहीं रहूँगी, मैं साइड में अपना बाकी का सारा काम ख़त्म करूँगी, जिससे करके कि मुझे अपने आप के लिए बैठने का और अपने आप के लिए कुछ करने का वक्त मिले। अपने आप के लिए वक्त, ये वक्त हो सकता है आप अपनी कोई हॉबीज़ पूरी करें, थोड़ा सा टीवी, अपना फेवरेट शो एंजॉय करें, कोई वेब सीरीज़, या फिर अपने बच्चों के साथ गार्डन, पार्क में जा सकते हैं, आप वॉक पे जा सकते हैं। वो वक्त जिसमें आपको रसोई घर, किसी भी चीज़ की टेंशन या फिर चिंता दिमाग में ना चल रही हो। इतनी फास्ट लाइफ में इतना वक्त अपने आप को देना, शायद एक घंटा अपने आप को देना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मेरी प्याज भी ड्राई हो गई थी तो मैंने इसको इस कांच की बॉटल में भर दिया और इसको मैं रख दूँगी फ्रिज में। और ये जो बची है दो दिन चल जाएगी, यानी कि आज शाम का डिनर और कल का सुबह का लंच हो जाएगा इससे। तो इसको मैं बाहर एक छोटे से कंटेनर में भर के रख दूँगी। इस तरीके से पूरे हफ्ते की प्याज भी हो गई और आपका टाइम भी बच गया। आप देखेंगे कि उसी तरीके से मैंने नींबू भी रखे हैं, जो बच गए वो बाहर रखे हैं, दो दिन में यूज़ हो जाएंगे। मोस्टली मैंने कंटेनर्स यूज़ किए हैं, कटोरा कटोरी पतीलियाँ यूज़ नहीं की है और साइड का कंपार्टमेंट भी बहुत अच्छे से यूज़ किया है। जानती हूँ आम का सीज़न चला गया है, लेकिन आज गई थी मार्केट, कुछ मिल गए और बच्चे ने ज़िद भी किया तो ले लिया। जब भी आम ख़रीदें तो कोशिश कीजिए खाने से पहले एटलीस्ट दो घंटे उसे ठंडे पानी में या किसी भी पानी में डुबो के रखें। इससे उसकी तासीर जो गर्म होती है उसका उतना असर बॉडी पे नहीं होता। बॉटल्स में रीफ़िल करके हमेशा ऐसे प्रिपेयर करके रखती हूँ। अगर फ्रिज में ख़त्म हो जाती है तो डायरेक्टली इसमें फ्रिज में रखना ही रहता है। बच्चे की पुरानी टूटी हुई बकेट यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। इसमें पॉली बैग लगा के सारा बर्तन धोने के टाइम पे जो कचरा होता है वो इसी में डालती हूँ और इससे चीज़ें ईजी तो होती हैं और मैसी भी नहीं होती। इन छोटी छोटी चीज़ों से, जैसे कि रसोई करते समय बर्तन जो रसोई में यूज़ होते हैं उसको तभी के तभी साफ़ कर देने से बाद में यूज़ होने वाला।